याद रहे, मुझे प्रेम के भाग्य में राजयोग ही चाहिए।
जिंदा फील करने के लिए सिनेमा चाहिए।
गुरुदत्त।
तो फाइनली दोस्तों एक लंबे समय के बाद सुपरस्टार सनी देओल अपनी मच अवेटेड फिल्म चुप को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज करने जा रहे हैं, जो कि बॉक्स ऑफिस पर इस हफ्ते 23 सितंबर को रिलीज होने वाली है। इस फिल्म के साथ दोस्तों नेपालियन फिल्म prem geet 3 भी रिलीज होने वाली है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं फिल्म prem geet 3 के बारे में और चुप की Advance Booking अभी तक कितने करोड़ रुपए की हो चुकी है और ये फिल्म अपने पहले दिन कितने करोड़ की ओपनिंग ले सकती है। साथ ही साथ बात करने वाले हैं दोस्तों यहाँ पर इंडियन और नेपालियन फिल्म prem geet 3 की Advance Booking के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी इन दोनों ही फिल्मों का इंतजार बड़ी ही बेसब्री से कर रहे थे और फिल्म prem geet 3 के बहुत बड़े फैंस हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं फिल्म prem geet 3 के Box Office Collection के बारे में, जो कि दोस्तों पहली इंडो नेपाली फिल्म है और इस फिल्म को दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर लगभग 1500 स्क्रीन पर रिलीज किया जा रहा है। दोस्तों बताते चले आपको कि prem geet 3 जो एक action adventurous love story film होने वाली है। इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको नेपाल के सुपरस्टार प्रदीप खड़का और ब्यूटीफुल क्रिस्टीना गुरंग नजर आने वाली है। वहीं दोस्तों इस फिल्म का डायरेक्शन करने वाले हैं चेतन गुरुंग और संतोष सेन जी। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म की लोकेशंस काफी बेहतरीन और शानदार है, गाने भी इस फिल्म के सुपरहिट हो चुके हैं। वहीं दोस्तों इस फिल्म को हिंदी ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आ रहा है। बताते चले दोस्तों आपको कि prem geet 3 को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 23 सितंबर को रिलीज किया जाना है, जिस दिन इसकी टिकट पिचहत्तर रुपए में मिल जाएगी और मात्र पिचहत्तर रुपए में इस फिल्म को prem geet 3 को पूरी देखने को मिल जाएगी। और यही वजह है दोस्तों कि prem geet 3 की जो Advance Booking है उसको काफी अच्छा और तगड़ा रिस्पांस मिलता हुआ नजर आ रहा है। बताते चले दोस्तों आपको कि prem geet 3 की Advance Booking अभी तक जहां 10 लाख रुपए के आंकड़ों को पार कर चुकी है, तो वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अपने पहले ही दिन काफी अच्छी एडवांस लेती हुई नजर आ रही है। इस फिल्म के रिलीज में दोस्तों अब सिर्फ एक दिन का समय बचा है और इस फिल्म की जो टोटल एडवांस है वो दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 28 लाख रुपए के आंकड़ों को पार कर चुकी है। उम्मीदें हैं दोस्तों कि prem geet 3 Indian box office के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन लगभग 3 से 3.5 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेकर नेपाल सिनेमा की सबसे बड़ी फिल्म साबित होगी। अगर इस फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिलते हैं तो मात्र 3 से 4 करोड़ रुपए के बजट में बनने वाली दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 15 से 20 करोड़ रुपए की भी कमाई आसानी से कर सकती है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर दूसरी फिल्म यानी कि चुप के बॉक्स ऑफिस प्रिडिक्शंस की, और Advance Booking collection के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दोस्तों चुप जिसके लीड में आपको सुपरस्टार सनी पाजी यानी कि सनी देओल एक बार फिर से बड़ी स्क्रीन पर लौटते हुए नजर आ रहे हैं। इस फिल्म में उनका साथ देने के लिए तैयार है दुलकर सलमान और सूर्या धनवंतरी। बताते चले दोस्तों आपको कि ये एक साइकोलॉजिकल क्राइम थ्रिलर फिल्म है जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 23 सितंबर को रिलीज किया जाना है। दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म के टीजर और ट्रेलर को तो आउटस्टैंडिंग रिस्पांस मिल चुका है। आर बाल्की ने इस फिल्म का डायरेक्शन किया है और यही वजह है दोस्तों कि इस फिल्म को लेकर ऑडियंस के बीच में काफी ज्यादा एक्साइटमेंट है। अगर बात की जाए दोस्तों इस फिल्म की बॉक्स ऑफिस प्रिडिक्शन और बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि चुप इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 23 सितंबर को लगभग 1500 से 2000 स्क्रीन पर रिलीज किया जाना है, जो कि अपने पहले दिन के लिए इस साल की one of the best advance हासिल कर चुकी है और लगभग 30 लाख से ज्यादा टिकट इस फिल्म के अभी तक बिक चुके हैं। ये फिल्म दोस्तों अपने पहले ही दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अभी तक 30 लाख से ज्यादा की एडवांस हासिल कर चुकी है। उम्मीदें हैं दोस्तों ये फिल्म अपने रिलीज के पहले तक लगभग 2 से 3 करोड़ रुपए की एडवांस हासिल करके इस साल की one of the biggest opener साबित हो जाए। अगर बात की जाए पहले दिन की तो दोस्तों इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स मिलता हुआ है, तो ये फिल्म अपने पहले ही दिन इंडिया नेट बॉक्स ऑफिस पर लगभग 6 से 7 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है। वहीं दोस्तों इस फिल्म का जो लाइफ टाइम कलेक्शन है उसका कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म को अगर अच्छे रिव्यूज मिलते हैं तो ये फिल्म 50 से 100 करोड़ के बीच की कमाई भी कर सकती है। अब देखना यही है दोस्तों कि क्या सनी देओल की फिल्म बॉक्स ऑफिस पर उनके करियर की हाईएस्ट ग्रोसर फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो पाएगी या नहीं। आपको दोस्तों क्या लगता है चुप इंडियन बॉक्स ऑफिस पर क्या prem geet 3 को और ब्रह्मास्त्र फिल्म को टक्कर दे पाएगी या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। नमस्कार दोस्तों।